हेलो एवरीवन, आज है तेईस जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Hathway cable and Datacom के बारे में। देखिए, काफी चर्चा में रहा था ये शेयर, क्योंकि सत्रह रुपए से उठकर ये शेयर पचास रुपए से भी ऊपर पहुंच जाता है, वो भी बहुत ही कम वक्त में। बहुत ही कम वक्त में जब कोविड के खतरा आया था शेयर सत्रह रुपए तक टूट गया था, लेकिन बाद में ऐसी रैली आई है कि पकड़ना तक इसको मुश्किल हो गया था। पचपन रुपए तक ये शेयर पहुंचा, लेकिन अब धीरे धीरे यहाँ पर मुनाफा वसूली हावी होती हुई दिखाई दे रही है। आज तकरीबन आप इसमें देख सकते हैं कि थोड़ी सी गिरावट है, पांच परसेंट के अपर सॉरी लोअर सर्किट यहाँ पर लगा जरूर है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Hathway केबल और डेटाकॉम के शेयर में जिन्होंने खरीदारी की है उनको यहाँ से क्या करना चाहिए और जो लोग फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं उनको क्या करना चाहिए। तो देखिए, वीडियो को मैं शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफी ज्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि Hathway का शेयर अभी इक्यावन रुपीज के ऊपर ट्रेड कर रहा है। आज पांच परसेंट की एक बहुत बड़ी लोअर सर्किट लगी है। हर कोई बेचना चाहता है लेकिन कोई खरीदने को तैयार नहीं है। यहाँ पर हम पिछले एक साल में देखेंगे तो शेयर कहाँ था, ग्यारह रुपए तक टूट गया था। ग्यारह रुपए तक तक ये शेयर था। मार्च महीने के एंड की अगर हम बात करें, पच्चीस मार्च को तेरह रुपए के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा था और तेईस मार्च को ग्यारह रुपए के आसपास ये शेयर था। एक बड़ी रैली आई, एक बहुत बड़ी रैली आई और आज आप देखिए चार महीने के अंदर वो शेयर ग्यारह रुपए का शेयर पचपन रुपए तक पहुंच जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा मुनाफा कमा कर दिया है, पांच गुना पैसा किया इसने, वो भी चार महीने में पांच गुना पैसा कमा कर दिया है। लेकिन अब धीरे धीरे गिरावट की तरफ यहाँ पर जरूर शेयर जा रहा है। तो बात करना बनता भी है कि खरीदारी की है तो क्या करें, लेकिन उससे पहले अगर हम यहाँ पर मैं आपको Hathway के बारे में दिखाने की कोशिश करूँ तो Hathway का जो पिछले तीन साल का जो ग्राफ है वो तीन साल में इक्यावन परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है और ग्यारह रुपए तक का लो है और अब तक का जो प्राइस है वो सबसे हाई प्राइस इसका माना जाता है पचपन रुपीज के आसपास का। दस साल की भी अगर हम बात कर ले तो Hathway केबल और डेटाकॉम में चौवन परसेंट का ग्रोथ है, आप देख सकते हैं कि, और ग्यारह रुपए तक का लो है और चौहत्तर रुपीज तक का हाई इसने बनाया था दो हज़ार चौदह में। उसके बाद काफी ज्यादा प्रेशर रहा इसके ऊपर, तेजी आई जरूर लेकिन मेंटेन नहीं किया, वापस गिरा, वापस तेजी आई, वापस गिरावट आई, वापस तेजी आई, वापस गिरावट आई, वापस तेजी आई। तो देखिए पिछली जितनी भी तेजी आई थी उससे ये वाली तेजी काफी अलग है। रीजन यह है कि अब Hathway की अगर हम बात करें तो Hathway की जो कंट्रोलिंग स्टेक है वो मुकेश अंबानी जी के पास है, रिलायंस इंडस्ट्रीज के पास Hathway की कंट्रोलिंग स्टेक है। और जो मर्जर का प्लान चल रहा है, चार कंपनियों को मिला के एक कंपनी बनाना, नेटवर्क एटीन है, टीवी एटीन है, Hathway केबल है और डेन नेटवर्क है। इन चारों कंपनियों का मर्जर करके इनकी एक कॉमन कंपनी बनाना का जो प्लान चल रहा है वो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है, पहली चीज। दूसरी चीज ये कि मर्जर होने के बाद जब एक कंपनी बन जाएगी, नेटवर्क एटीन नाम होगा नेटवर्क एटीन, जब एक कंपनी बन जाएगी तब वहां पर इन्वेस्टमेंट लाया जाएगा।
उसके लिए टाइम्स ग्रुप और सोनी के साथ बातचीत भी चल रही है। और जिस तरीके की डील एक के बाद एक हमें रिलायंस जियो में होते हुए देखने को मिली, उसके बाद अब रिलायंस रिटेल में भी डील आ सकती है। तो उसी तरीके का जो सिचुएशन है वो यहाँ पर Hathway में भी देखने को मिलेगा। जब कॉमन कंपनी बन जाएगी, जब एक ही बैनर के तले सारी कंपनी आ जाएगी, एक ही कॉमन शेयर होगा इन सबका, तो उसके बाद एंटरटेनमेंट सेक्शन जो है उसको लेकर काफी ज्यादा चर्चा की जा रही है कि शायद हो सकता है कि नया प्लेयर यहाँ पर निवेश के लिए लाया जा सकता है। तो अगर आपके पास Hathway का शेयर होगा तो जब कॉमन कंपनी बनेगी तो आपको नेटवर्क एटीन के भी शेयर अलोकेट किए जाएंगे। जब Hathway की जगह वो नेटवर्क एटीन बन जाएगा तो आपको उसका शेयर अलोकेट किया जाएगा। मिड कैप स्टॉक है ये, नौ हज़ार एक सौ सात करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। Hathway के बारे में अगर मैं बात करूं तो टेक्निकल रेटिंग अभी भी काफी शानदार इसकी दिखाई दे रही है। यहाँ पर देखिए सिक्सटी थ्री परसेंट लोग खरीदने की सलाह, according to Money Control user sixty three percent लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, सेवन परसेंट लोग होल्ड करने की बात करें, मतलब सेवेंटी परसेंट लोग यहाँ पर पॉजिटिव दिखाई दे रहे हैं। उनका कहना है कि खरीदारी की है तो बने रहो, फ्रेश बाइंग करना चाहो तो कर सकते हो, डरने की जरूरत नहीं है। तीस परसेंट लोग अब कह रहे हैं कि बहुत दौड़ लिया है, थोड़ी सी अब यहाँ पर मुनाफा वसूली हावी होती हुई दिखाई देगी, तो अब आप मुनाफा वसूली कर सकते हो, ऐसा तीस परसेंट लोगों का कहना भी है। यहाँ पर हम अगर देखें तो जुलाई क्वार्टर में और मार्च क्वार्टर में और इवन दिसंबर क्वार्टर, पिछले तीन क्वार्टर में इन्होंने बढ़िया मुनाफा कमाया है। जून में छियालीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, मार्च में पचास करोड़ का प्रॉफिट है, पचास इक्यावन करोड़ का प्रॉफिट है, दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में छप्पन करोड़ का प्रॉफिट है। तो प्रॉफिट अच्छा खासा इन्होंने कमाया जरूर है। और जिस तरीके के बिजनेस में है, मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में प्रॉफिट और बढ़ेगा, क्योंकि ये देखिए ये Hathway की Website है और डिजिटल केबल टीवी से लेकर ब्रॉडबैंड का इनका बिजनेस है। तो आप समझ सकते हो कि अभी की अगर हम बात करें अभी की अगर हम बात करें तो कोविड के चलते हालत बहुत ज़्यादा खराब है। लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, लोगों का जो इंटरनेट है कंजम्पशन वो काफ़ी हद तक बढ़ चुका है। उसके साथ साथ जो केबल टीवी का भी है, लोग घर पे बैठे हैं, टीवी भी देख रहे हैं, टीवी मतलब काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, ऑफिस में सबको वर्क फ्रॉम होम मिला हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि जिस सेगमेंट में है ये लोग, वो सेगमेंट में तेजी की हम उम्मीद कर सकते हैं आने वाले दिनों में। तो ओवरऑल मुझे लगता है कि Hathway का जो बिजनेस है वो जरूर अच्छा खासा बिजनेस है और इवन जो रूरल इंडिया है उसमें इनकी जो पकड़ है वो काफी ज्यादा बेहतर दिखाई दे रही है। तो Hathway जरूर एक लंबी दूरी का खिलाड़ी मुझे नजर जरूर आ रहा है यहाँ। और तो और अगर हम बात करें शेयर होल्डिंग की तो चौरानवे परसेंट की होल्डिंग है प्रमोटर के पास, एक बहुत बड़ी होल्डिंग यहाँ पर प्रमोटर के पास देखने को मिली है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। और आप लेटेस्ट अगर आप देखेंगे तो एफ I S अपनी होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं।
वन पॉइंट नाइन परसेंट की होल्डिंग सीधी टू पॉइंट फोर सिक्स परसेंट पहुंच गई है। एफ I से अपनी होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं और तो और इंश्योरेंस कंपनी ने भी अपनी होल्डिंग को होल्ड रखा हुआ है, जीरो पॉइंट ट्वेल्व परसेंट की होल्डिंग गिराया नहीं है। हालांकि म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर हाथ नहीं डाला है। ओवरऑल मैं Hathway के बारे में मैं कहूँ तो देखिए एक बहुत बड़ी रैली हमें Hathway में जरूर देखने को मिली है। ग्यारह रुपए का शेयर चार रुपए में अगर पचपन रुपए तक पहुंच जाता है तो बाद में थोड़ी मुनाफा वसूली जरूर आएगी, थोड़ा सा शेयर नीचे जरूर गिरेगा, लेकिन मुझे लगता है कि ये जो गिरावट आई है उसमें आपका भी फायदा है। आप चाहे तो हर गिरावट में थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। देखिए मैंने खुद Hathway के शेयर में बीस रुपए के प्राइस पर एंट्री ली थी। अब मेरा नेक्स्ट प्लान ये है कि जब ये शेयर फोर्टी फाइव रुपीज़ तक जाएगा तब थोड़ी और क्वांटिटी में यहाँ पर ऐड कर लूंगा यहाँ पर, और अगर उससे थोड़ा नीचे जाएगा तो थोड़ी और क्वांटिटी ऐड करूंगा। Hathway में आप इस तरीके से प्ले कर सकते हो। खरीदारी की है और आपका लंबी दूरी का नजरिया है तो आप बने रहो, वेट करो कि कब सारी जो ये जो मर्जर का प्लान है कब वो कंप्लीट हो, उसका वेट करो। और दूसरी चीज, अगर आपको खरीदारी करनी है आप जरूर कर सकते हो, लेकिन शर्त सिर्फ इतनी है कि अब थोड़ी सी मुनाफा वसूली हावी होगी, वो भी एक दो दिन, वो भी एक दिन के लिए नहीं बल्कि दो तीन दिन के लिए थोड़ी सी मुनाफा वसूली आपको यहाँ पर जरूर देखने को मिलेगी। तो अगर आप खरीदारी करना चाहो तो अगर आपको सौ शेयर खरीदने हैं तो पचास के लेवल के नीचे आप बीस क्वांटिटी खरीदो। अगर पैंतालीस तक के जाता है तो और पच्चीस तीस क्वांटिटी खरीद लो। अगर थोड़ा और नीचे ये जाता है forty two forty one rupees के आसपास तो आप चाहे तो बाकी की पचास साठ क्वांटिटी खरीद सकते हो। ओवरऑल मैं यही कहूंगा कि लंबी दूरी का नजरिया रखिए, मर्जर का वेट करें, और अगर यहाँ से गिरावट आती है तो मुझे लगता है कि खरीदारी का एक बढ़िया ऑप्शन आपके पास हो सकता है। लेकिन एक साथ एक ही प्राइस पर बहुत सारे शेयर्स मत खरीद लेना। ये ख, ये सोच के आप खरीदारी करो कि आपको यहाँ पर एवरेजिंग करने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ग्यारह रुपए का शेयर पचपन रुपए तक पहुंचा है तो थोड़ी दो तीन दिन की गिरावट यहाँ पर देखने को मिल सकती है। लेकिन उससे डरने की जरूरत नहीं है और ना ही पैनिक में आकर बेचने की जरूरत है। बने रहिए यहाँ पर, वापस से बाउंस बैक जरूर करेगा। देखिए इससे पहले भी गिरावट हमें देखने को मिल चुकी है। अगर मैं आपको Hathway का चार्ट दिखाऊं, पिछले आ, आ, जब से तेजी आई है, आप खुद देखिए ग्यारह रुपए के ऊपर शेयर था, वापस एक बड़ी रैली आई, इक्कीस पर पहुंचा, वापस नीचे ये शेयर गिरकर सत्रह रुपए पर आया, ठीक है। वापस एक बड़ी रैली आई, सत्ताईस रुपए तक पहुंचा, वापस नीचे गिरा था, तेईस पर आया। वापस एक बड़ी रैली आई थी, शेयर तैंतीस तक पहुंचा, वापस गिरावट आई, शेयर इकतीस रुपए तक पहुंच गया। वापस एक बड़ी तेजी आई है, इस बार फिर से पचपन रुपए के आसपास पहुंचा। अब वापस एक लोअर सर्किट लगा है, एक दो दिन का लोअर सर्किट लगेगा, लेकिन उसके बाद वापस से शेयर आपको बाउंस बैक करता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो मैं यही कहना चाहता हूं कि पैनिक में आकर अपनी होल्डिंग को काटने की जरूरत नहीं है, बने रहोगे तो अच्छा रिटर्न भी आपको मिलने की गुंजाइश है, संभावना है। जैसे कि आप यहाँ पर आप ठीक से देख पाओगे सत्रह रुपए के ऊपर था, तेजी आती है, बाद में थोड़ा फ्लैट रहा, फिर तेजी आई, फिर बाद में थोड़ी सी गिरावट हावी हुई, फिर तेजी आई, फिर गिरावट यहाँ पर हावी हुई, फिर एक बहुत बड़ी रैली है, अब फिर थोड़ी सी यहाँ पर गिरावट। इसी तरीका आपको पैटर्न आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। तो पैनिक में आकर बेच मत देना इसको। और मर्जर का जो प्लान है, हालांकि अभी तक कब तक वो कंप्लीट होगा ये कहना तो अभी मुश्किल है, वो पूरा पूरा डिपेंड करता है मैनेजमेंट के ऊपर, लेकिन मर्जर होना है और उसके बाद इन्वेस्टमेंट भी आना है, ये बात भी तय है। तो खरीदारी कर सकते हो, लेकिन पचास रुपए से नीचे पचास रुपए के नीचे जाए तब थोड़ी सी क्वांटिटी खरीदना, और एक साथ एक ही प्राइस में बहुत सारे शेयर्स मत खरीद लेना। कई बार आपकी कमेंट आती है कि सर मैंने पाँच हज़ार शेयर खरीदे, दस हज़ार शेयर खरीदे हैं। ये सोच खरीदारी करो कि आपको यहाँ पर एवरेजिंग करनी है, पहले छोटी क्वांटिटी डालो, नीचे जा रहा है तो थोड़ी और क्वांटिटी आप यहाँ पर खरीद सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी क्वालिटी का शेयर है, पैनिक करने की जरूरत नहीं है। तो इसी साथ वीडियो को एंड करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें। और Hathway cable and Datacom limited के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.